असलाम अलेकुम वीवर्स कैसे है आप सब उमीद करती हूं आप सब ठीक होंगे आप सब को वैलकम है आज जो मैं आप लोगों के साथ रेस्पी शेयर करने जा रही हूं जो के है विंटर स्पेशल मकंडी हलवा यह हलवा बहुत ही कम इंग्रीडियन से बनता है और बहुत ही म भिट्इोस मिल सके मखंडी हलवा बनाने के लिए हमें चीज़े चाहिए एक खब चीनी लिये हैoten एक खब सूजी है सूजी मेंने बारिक वाली नही लिए है ऐक खब घी लिया है गी की जागए आप थेल में बना सकता है लेकिन हलबा के जो फलेवर है वो गीछ से ज्यादा आएगा तो मैंने गी लिया है सिमपल सा आपने एक कप चीनी लेना है, एक कप सुझी लेना है और एक कप गी लेना है यह तीनों छीज़े आपने एक जैसे लेनी है, यह best measurement है हलबा बनाने के लिए इसके एलावा मैंने कुछ ड्राइफूट्स लिये है, जिसमें तोरा अदम, लिये लिये है और तोरें से मैंने लिया है पिस्ता इसके ईलावा कोंगा बने से बीड्राइफूट्स ऽाल सकते है, कम यह जाइधा 2 cup मैंने दूट लिया है दूट की measurement भी मैंने इसी cup से की है तो मैं एक 볼 में जो दूट है वो डाल देती हूँ कि दूट बॉयल्ड किया हुआ दूट नही है कच्चा दूट है तो इसके में 2 cup भी डाल दिया है अब मैं डालूंगे इसमें सूजी सूजी को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं दूद के साथ अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद अब मैं सूजी को ऐसे ही रख दूंगी तकरीबन 25 से 30 मिन के लिए इस से ये होगा जो सूजी है वो सारा दूद एबसर्फ कर लेगी तो जब तक सूजी है अच्छे से होता है हम क्या करते है कि जो ड्राइफ फूट से ना इसको रोस्ट कर लेते हैं एक सॉस पैन लेंगे और जो गी है उसमें से 1 टेबल स्पून गी सॉस पैन में ढाल देंगे गी अच्छे से गरम हो चुका है अब मैं डाली ड्राइफरुट्स, ड्राइफरुट्स को मैंने पकाना नहीं है, लोव फ्लेम पे चार से बांच मिंट के लिए सौटे करने है और यह देखिए ड्राइफरुट्स को मैं निकाल ची की हूँ और जो सूजी है उसको भी 25 मिंट स और बहुत ही अच्छी से सूजी ने दूद को एबसर्फ कर लिया है अब सेम पेन में जो बाकी गी है वो डाल दूगी गी को तोड़ा सा गरम होने जाएंगे गी अच्छे से गरम हो चुका है अब मैं इसमें डालूंगी चीनी अगर आपको ज्यादा मीटा पसंद है तो आप चीनी की मिक्दार ज्यादा भी कर सकते हैं अब मैं चीनी को अच्छे से मिक्स करूंगी और मेडियम फ्लेम पे चीनी को अच्छे से मेल्ट होने दूगी चीनी मेल्ट होना स्टार्ट हो चुकी है और आपको नजर आ रहा है यह पिस्ता है कुछ और नहीं है चीनी बहुत ही अपको हलवे का कलर जादा क्लर दॉक चाहिए तो आप चीनी को और पकाए अगर आपको कम लाइट चाहिए तो आप इसी में मुझे जादा डॉक कलर नहीं चाहिए था तो मैंने इसमें जो अब मैं इसको अच्छे से mix करूंगे अच्छे से mix कर लेने के बाद ये देखे जो गी है वो अपर आ चुका हलवा का अब हम इसकी बुनाई करेंगे low to medium flame पे आप ने high flame पे इसकी बुनाई नहीं करनी और ये देखे जो हलवा है इसने अपने सारा जो गी है वो एबसर्फ कर लिया है जितना अच्छा आप इसको पकाएंगे लो फ्लेम पे अतना ही अच्छा ये हलवा बनेगा सूजी जब गी छोड़ देगी इसका मतलब जो हलवा है वो अच्छे से बुन चुका है लो फ्लेम पे मैंने हलवा को 10 मिन के लिए अच्छे से बून लिया था ये जो जाक आपको नज़र आ रहा है इसके अंदर हमने दूर डाला था ये वह ही जाक है अब मैं इसमें डाल इन ड्राइफ फूर्ट अच्छे से मिक्स करेंगे और सर्फ करेंगे ये लीजिए मकंडी हलवा रेड़ी है आप इस मकंडी हलवा को सर्दियों में जरूर ट्राइए कीजिए अगर आपको मेरी ये रेस्पी अच्छे लेगे हो तो अपने दोस्तों फैमली के साथ जरूर शेयर करें मैं आपको चेक करके दिखाती हूँ ये बहुत ही मज़ी के बनती है इसी रेस्पी के साथ मुझे इजाज़त दीजिए अपना डिर सारा ख्याल लगे दौाओं में याद रखिए अल्ला हाफिज